दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक चार मई 2021 है। सुबह के कोई सवा चार बजे हैं। आज का हमारा संभाषण, हमारी देववाणी, जनवाणी, मंगलवाणी। देखिए, यह हमारा षड्यंत्र, ये महान भारत आंदोलन, the world family movement, Mission Great India. अब सुनिए मैंने क्या लिखा है। हम सिर्फ दस मिनट का ही वीडियो रखेंगे। अब सुनिए मैंने क्या लिखा है। आज दिनांक चार मई 2021। पहले आप सरसरी दृष्टि से सारा सुन लीजिए जो मुझे परमात्मा ने आज बोलने के लिए लिखाया है। उसके बाद में मैं थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन दूंगा। ईश्वर मेरे सामने खड़ा है। सुबह के सवा चार बजे हैं। कल रात को कई दिनों के बाद, कल रात को कई दिनों के बाद मैंने भरपेट खाना खाया, चार रोटी खाई मोटी मोटी, और मैं आज से ही अपनी ड्यूटी पर आ गया। मैंने कि भाई परमात्मा, तुमने मुझे जीवन बख्शा, मैं अपनी ड्यूटी पर तैयार हूँ। सुनिए वह देववाणी क्या बोलती है। देखिए, कोरोना, कोरोना या किसी भी समस्या के इलाज के लिए, कोरोना या फिर किसी भी समस्या के इलाज के लिए इन विधर्मी ईवीएम चोरों को पकड़ो, इन विधर्मी ईवीएम चोरों को पकड़ो जिन्होंने भारत माता की लोकतंत्री साड़ी को, लोकतंत्री साड़ी को खींचकर उसे दिन दहाड़े बेइज्जत किया है। माँ के साप से ही तो उसके बच्चों पर कहर पड़ रहा है और पड़ता रहेगा जब तक कि, सुन लीजिए ध्यान से, इन शॉर्ट, कोरोना या किसी भी समस्या के इलाज के लिए इन विधर्मी ईवीएम चोरों को सबसे पहले पकड़ो, जिन्होंने भारत माता की लोकतंत्री साड़ी को खींचा, खींचकर उसे दिन दहाड़े बेइज्जत किया है। माँ के साप से ही तो इन बच्चों पर कहर पड़ रहा है, उसके बच्चों पर कहर पड़ रहा है और अभी ज़्यादा पड़ेगा जब तक कि जब तक कि वे बच्चे माँ की सुध नहीं लें। आज की देववाणी, जनवाणी, मंगलवाणी, फ्रेंड्स सुनिए। These words are not only of mine but of blue. दोस्तों, ये शब्द कोई मेरे ही नहीं है, यह उस नीली छतरी वाले के शब्द हैं। ये तो सुबह सुबह मैं किसी मजबूरी से प्रेरित होकर उससे जद्दोजहद कर करके मैं उसके शब्दों को सुन लेता हूँ, फिर आपको सुना देता हूँ। इसलिए दोस्तों, friends, these words are not only of mine but of blue. वो उस नीली छतरी वाले के भी शब्द के शब्द हैं ये। दूसरा सुनिए, इसलिए ये कुछ भी हो, ये शब्द जो बोले जा रहे हैं कुछ भी हो, कैसे भी हो, कभी भी हो, now early morning में ही हो, कैसे भी कड़वे हों, इनका बुरा मत मानना, क्योंकि ये नीली छतरी वाले के शब्द हैं। मैंने तो उनको सुन करके आपको बोल रहा हूँ, इसलिए ये कुछ भी हो, कैसे भी हो, कभी भी हो, now early morning में ही हो, कितने कड़वे हों, इनका बुरा मत मानना, ये भले भले के लिए हैं। दिल्ली में, देश में, तीसरा वाक्य है, दिल्ली में देश में क्यों हड़कंप सा मचा हुआ है? दिल्ली में देश में क्यों हड़कंप सा मचा हुआ है? अभी तो दिल्ली जलने भी नहीं लगी। देखिए कैसा कड़वा भयानक शब्द उसने लिखाया है, तो लिखाया है, दिल्ली में देश में क्यों हड़कंप सा मचा हुआ है? अभी तो दिल्ली जलने भी नहीं लगी। हे भगवान, तुमने ये क्या लिखाया है? चलो मैं भी बच्चों भारतवासियों को चेता दूं, मैं चेता रहा हूँ। दिल्ली में देश में क्यों हड़कंप सा मचा हुआ है? अभी तो दिल्ली जलने भी नहीं लगी।
आगे सुनिए, अभी तो सिर्फ ऑक्सीजन गैस सप्लाई बाधित हुई है, अभी तो सिर्फ ऑक्सीजन गैस सप्लाई बाधित हुई है। यदि power supply, vegetable supply, milk supply, water supply, transport, communication, ये सारी बाधित हों तो दिल्ली का क्या होगा? और ये बाधित क्यों नहीं हो सकती, अभी बताता हूं। तो क्या ऐसा होगा? क्या ऐसा होगा? भाई कोरोना को छोड़ो, ये सीए, ये कोरोना, ये यूएपीए, ये पुलवामा, ये तीन किसानी बिल, ये 370, इन सब की जड़ ईवीएम चोर हैं, इनको पकड़ो, वरना ऐसा ही होगा। क्या ऐसा होगा? कोरोना को छोड़ो, सीए, कोरोना, यूएपीए, पुलवामा, तीन किसानी बिल, 370, इन सब की जड़ तो ईवीएम चोरी में है। ईवीएम चोरों को पकड़ो, सब कुछ समाधान हो जाएगा। और सुनिए, अब बड़े किसानों के बाद, अब बड़े किसान के बाद इन टॉप टेन परसेंट वालों की नींद उड़ेगी। अब इन बड़े किसानों के बाद, इन बड़े किसानों के बाद इन टॉप टेन परसेंट वालों की नींद उड़ेगी। देखो भाई, उसने जैसा लिखाया है मैं आपको बोल रहा हूँ, महीने महीने सालों तक क्या, दशकों तक एक एल टी एल प्रोग्राम चल सकता है यदि हम नहीं चेते तो। महीनों और सालों तक क्या, दशकों तक एक एल टी एल प्रोग्राम चल सकता है यदि हम नहीं चेते तो, और चलेगा। देखो दोस्तों, आठ मिनट का वीडियो हो गया है। मैं इसे फेसबुक और यूट्यूब दोनों पर छोड़ना चाहता हूँ, ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। मैंने इसमें बोल दिया है कि सबकी जड़ यह ईवीएम चोरी है। भारत माता को दिन दहाड़े जिन विधर्मियों ने, जिन विधर्मियों ने बेइज्जत किया है, उसके कपड़े खींच खींच कर बेइज्जत किया है। यदि उसके बच्चे, यदि उसके बच्चे उसके लिए नहीं आते तो वो साप नहीं देगी तो क्या करेगी? ये बच्चे इसलिए मर रहे हैं और अभी ज़्यादा मरेंगे, पूरा, पूरी दिल्ली जलेगी, देश जलेगी, सब कुछ बाधित होगा और तब तक होता रहेगा जब तक कि बच्चे अपना काम नहीं कर ले, कर लेते और इस देववाणी जनवाणी को नहीं सुन लेते। भयानक हड़कंप मचेगा। चेतना है तो चेत जाओ। यह कोरोना क्या है? दो चार परसेंट कोरोना है, पचानवे परसेंट एक षड्यंत्र है। यह हवा है। मुझे पता है देश में क्या क्या होगा, बड़ा भयानक होगा। किसी को सुनना है तो सुन लो, यह मैंने बता दिया है, ऐसा ऐसा ही होगा। सारी समस्याओं का हल ईवीएम चोरों को पकड़ने में है। उसके बच्चे जल्दी पकड़ो, वरना ये बच्चे बच्चियां सब मारे जाएंगे। जिनको मरना ही चाहिए, जिनको जलना भूलना चाहिए, जो बच्चे बच्चियां अपने माँ की इज्जत को बरकरार नहीं रख सकें, उनको जीने का कोई हक नहीं। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।